Hello friends, welcome back to ANSHU'S KITCHEN. फ्रेंड्स, आज मैंने बनाई है मलाई मेथी मटर की सब्ज़ी, बहुत ही अमेजिंग बनी है। तो चलिए देखते हैं कैसे बनाते हैं इसको। सबसे पहले मैंने मेथी की बंच को अच्छे से पत्ते निकाल लिए हैं और उसके पत्तों को अच्छे से वॉश कर लिया है। इसको हमें तीन चार बार वॉश करना चाहिए क्योंकि इसमें बहुत ही मट्टी है जो नीचे रह जाती है। ये देखिए, मैंने इसको अच्छे से वॉश कर लिया है और वॉश करने के बाद ही इसको हमें कट करना है। कट करके वॉश नहीं करना है हमें, पहले वॉश करना है फिर कट करना है। अभी एक मैंने कढ़ाई ली है, उस कढ़ाई के अंदर मैंने ये काजू लिए हैं, छः सात काजू लिए हैं और दो तीन मिर्ची है। इसको हल्का सा हमें मीडियम फ्लेम पर सौटे करना है। इसके अंदर मैंने टमाटर डाल दिए हैं और इसके अंदर मैंने बारीक कटा हुआ अनियन भी डाल दिया है। अनियन को आप टमाटर के पहले भी डाल सकते हैं। और ये देखिए, इन सबको डालकर मैंने थोड़ा सा इसमें नमक डाल दिया है और हमें इनको अच्छे से भूनना है। और मैं इसको थोड़ी देर के लिए ढक के रख दूँगी ताकि जो हमारा टमाटर है वो अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। थोड़ी देर बाद देखेंगे तो देखिए कितने अच्छे से हमारा जो कांदा है वो भी अच्छे से भुन गया है, टमाटर भी सॉफ्ट हो गए हैं। अब इसमें मैंने थोड़ी सी हल्दी डाल दी है। ये देखिए, अब मैंने इसको ढक के रख दिया है वापस से। और मैंने एक पैन में मटर रख दी है बॉइल्ड होने के लिए। मटर में मैंने थोड़ा सा नमक डाला है और थोड़ा सा मैंने इसमें शुगर भी डाल दिया है। शुगर डालने से मटर का जो कलर है वो ग्रीन ही रहता है। ये देखिए, अभी दूसरी तरफ हमारा ये ग्रेवी एकदम रेडी हो गया है। मैंने थोड़ी सी लाल मिर्च भी डाली है थोड़े कलर के लिए भी। अब इसको ठंडा होने के लिए रख देते हैं क्योंकि हमें इसे मिक्सर में ग्राइंड करना है। अभी मैंने कढ़ाई ली है। कढ़ाई में देखिए जो हमारी मेथी है इसको मैंने कट करके लिया है और इस मेथी को हमें स्लो गैस पर ही चलाना है, फास्ट गैस पर नहीं चलाना है। फास्ट गैस पर चलाएंगे तो मेथी जल जाएगी। ये देखिए, इसका जितना पानी है हमें वो सुखा लेना है। तो मेथी की क्वांटिटी कितनी ज़्यादा थी और अभी देखिए सब पानी निकल गया है तो कितनी कम रह गई है। और दूसरी तरफ ये मटर के दाने हमारे ये अच्छे से बॉइल्ड हो गए हैं। मैं चेक कर लेती हूँ। ये देखिए बहुत अच्छे से गल गए हैं मटर के दाने। और इधर मैंने स्लो गैस में ये मेथी को रखा है तो इसको कंटिन्यूसली चलाना है। ये देखिए कितने कम रह गई है, लेकिन इसमें पानी अभी और है तो इसको एकदम ड्राई कर लेना है। उससे उसका टेस्ट भी बहुत अच्छा आएगा और पानी भी पूरा जल जाएगा और मेथी कड़वी भी नहीं लगेगी। तो ये देखिए और भी कम हो गई है ये मेथी। इसको स्लो गैस पर ही रखना है। और ये मेथी हमारी एकदम रेडी हो गई है। अभी जो हमने कढ़ाई में टमाटर और प्याज को भूना था वो भी रेडी हो गया है, ठंडा हो गया है। और अब इसको मिक्सर में ग्राइंड कर लेते हैं। ये देखिए मटर आपको फिर से दिखाती हूँ कितने अच्छे से बॉइल्ड हो गए हैं मटर। अभी मैंने ये ग्रेवी को मिक्सर में डाल दिया है और इसका पतला पेस्ट बनाना है हमें। बहुत थिक था तो मैंने इसमें थोड़ा सा दूध मिला दिया है और ये देखिए कितना अच्छा पेस्ट बनकर रेडी हो गया है। तो चलिए चलते हैं आगे के प्रोसीजर पर।
मैंने ये वही कढ़ाई ले ली है जिसमें हमने मेथी भूनी थी। अब उसके अंदर मैंने सारा ये पेस्ट डाल दिया है और मैंने मिक्सर के अंदर थोड़ा सा और दूध डालकर उसको वापस से सारा पेस्ट निकाल लिया है। गैस मैंने स्लो ही रखी है एकदम, क्योंकि हमें स्लो पर ही कुक करना है इसको। अभी हमने जो मटर बॉइल्ड किए थे वो इसमें डाल देने हैं और हमने जो मेथी इसको अच्छे से कुक की थी वो भी मैंने इसमें डाल दी है। अब इसको अगर आपको ये गाढ़ा लग रहा है तो इसमें आप और दूध ऐड कर सकते हैं। ये देखिए, लेकिन मैंने सबसे पहले क्या किया है, एक कप दूध लिया है और उसके अंदर हमें ये मिक्सचर डाल देना है। इससे क्या होता है, दूध फटता नहीं है। अगर आप डायरेक्ट दूध इसमें डालेंगे तो फटने का चांसेस रहते हैं। तो देखिए मैंने इसमें डाल दिया, उसकी ग्रेवी अभी एकदम सही लग रही है, लेकिन अभी इसमें मलाई मेथी मटर है तो मलाई तो ज़रूर डालनी है। तो देखिए ये मलाई मैं इसमें डाल दूँगी दूध की, और फ्रेश मलाई डालेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। थोड़ी देर इसको मैंने पकने के लिए स्लो गैस पर रख दिया है थ्री फोर मिनट्स के लिए। और अब इसके अंदर फ्रेश मलाई डाल देनी है हमें। बाहर से जो क्रीम वगैरह आती है प्लीज़ आप वो ना डालें, घर की फ़्रेश मलाई डालें, उसका टेस्ट एकदम अमेजिंग आता है। और फ्रेंड्स ये देखिए हमारी मलाई मेथी मटर की सब्ज़ी एकदम रेडी है, बहुत ही अमेजिंग बनी है ये, सबने घर में खाई थी, सबको बहुत अच्छी लगी। आप अपने स्टाइल से बनाते होंगे घर में, लेकिन एक बार इस, इस तरह से भी बनाकर देखिए, आप लोगों को बहुत पसंद आएगी। फिर मिलती हूँ, थैंक यू.